नमस्कार दोस्तों, मैं Soni B R zero seven Darbhanga news में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम एक बड़ी खुशखबरी आप सबके लिए लेके आए हैं, जो कि हम सबके बीच दस्तक देने जा रही है। अब दरभंगा की तरह ही देवघर में भी इसी नवंबर से फ्लाइट सेवा शुरू होने वाली है और हमारे छठ महापर्व पर बाबा की नगरी को भी तोहफा मिलने जा रहा है। आज हम देवघर airport की बात करेंगे, जो झारखंड का दूसरा इंटरनेशनल airport बनने जा रहा है। हालांकि जगह छोटा है दरभंगा से, मगर फिर भी है तो इंटरनेशनल airport, इसलिए इसका रनवे बनकर तैयार हो चुका है। इस शुक्रवार उद्योग मंत्री हरदीप सिंह पुरी के साथ साथ यहाँ के सांसद निशिकांत दुबे भी यहाँ पे पहुँचे। तभी यह बात उन्होंने जनता को क्लियर कर दिया कि नवंबर के पहले सप्ताह में ही पहला उड़ान भरा जाएगा। जनता की बातों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने यह भी बताया है कि अब ट्रेन के किराए से सस्ता होगा सफ़र। साथ ही इस सप्ताह दिल्ली में होने वाली बैठक में विशेष ऐलान की घोषणा हुई है। इसी के साथ पीटीआई ने भी ट्वीट के जरिए बताया है कि नवंबर के पहले सप्ताह में ही देवघर और दरभंगा से भी उड़ान भरा जाएगा। हालांकि ये चैलेंजिंग है क्योंकि अभी भी देवघर airport का काम का स्तर काफ़ी धीमा है, जो एक से डेढ़ महीने में पूरा हो जाएगा। फिर भी कोशिश सरकार के द्वारा किया जा रहा है कि इस महापर्व पर देवघर को यह तोहफा मिल ही जाए। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही लाइक से सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।